नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज आप सभी के बीच समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2016 में सफलता के संबंध में आप सभी को बताने वाली हूँ। और इस चर्चा में मैं आप सभी को कई बिंदुओं से आप सभी के संभावित सफलता के महत्वपूर्ण चांस को बताते हुए यह संदेश दूंगी कि आप अवश्य ही अपनी मुख्य परीक्षा की तैयारी आज से ही आरंभ कर दें। तो आइए जानते हैं कैसे कि इस बार के परीक्षा में आप सभी की सफलता का मैक्सिमम चांस है और आप अवश्य ही समीक्षा अधिकारी जैसे महत्वपूर्ण पद को प्राप्त कर आप अपने भविष्य को अवश्य ही उज्जवल कर सकते हैं। तो सबसे पहले साथियों, आप सभी को अवगत कराना है कि इस बार का जो परीक्षा आयोजित हुआ उसमें जो उपस्थिति का औसत था वो लगभग 30 से 40 प्रतिशत देखा गया, अर्थात 50 परसेंट से भी कम रहा। मैक्सिमम परीक्षा सेंटर पर उपस्थिति 50 परसेंट से कम रही है। बहुत से युवा साथियों द्वारा मुझे अवगत कराया गया कि मेरे परीक्षा सेंटर पर मैम 25 परसेंट उपस्थिति रही, किसी ने कहा 30 परसेंट उपस्थिति रही, किसी ने कहा 35 परसेंट रही, किसी ने कहा 23 परसेंट रही। मैक्सिमम लोगों ने 25 टू 30 परसेंट का सूचना हमको उपलब्ध कराए और कई बच्चों ने यह बताया कि मैडम मेरे क्लास में 40 परसेंट रहे। इस प्रकार से यदि एक एवरेज निकाला जाए तो उपस्थिति 50 परसेंट से कम रही, यानी कि आपकी जो प्रतिस्पर्धा मैक्सिमम लोगों में थी वो कम हो गई है। ठीक है, यानी सफलता का जो आपका दर है वो प्रारंभिक परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा हो गई है। अब आते हैं दूसरे पर। आप सभी द्वारा लगातार यह पूछा जा रहा है कि मैम कट ऑफ क्या जाएगा, उस कोचिंग सेंटर द्वारा इतना कट ऑफ बताया जा रहा है, उस कोचिंग सेंटर द्वारा इतना बताया जा रहा है। और मैं भी लगातार कई लोगों के माध्यम से सूचना प्राप्त कर रही हूँ कि कट ऑफ 125 जाएगा, 130 जाएगा, 120 जाएगा, 100 जाएगा। इस प्रकार से कई प्रकार की सूचनाएँ मुझे मिल रही हैं। लेकिन साथियों, मैं आरंभ से ही आप सभी को बता चुकी हूँ कि कृपया करके आप कट ऑफ को बिल्कुल ध्यान में न रखते हुए अपनी तैयारी आप अभी से आरंभ कर दीजिए।
यदि आप इस परीक्षा की तैयारी विगत वर्ष में किए हैं तो आप अवश्य ही मुख्य परीक्षा की तैयारी आरंभ कर दीजिए, क्योंकि जिस प्रकार से प्रश्न आया है उस हिसाब से पूरी संभावना है आपके सफलता का। और दूसरी तरफ मैं पहले ही बता दी, उपस्थिति 30 से 40 प्रतिशत औसत रही है। इस प्रकार साथियों आप सभी के सफलता का दर काफ़ी ज़्यादा हो गया और इस प्रकार साथियों कटअप भी जो है वो कम जाने की संभावना है। ठीक, अब हम आते हैं प्रश्नों की प्रकृति पर। प्रश्नों की प्रकृति इस बार न ज़्यादा सरल प्रश्न पूछा गया था, न ज़्यादा कठिन प्रश्न था। एक तरह से जो प्रश्न है साथियों वो एवरेज रहा। मैं प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य अध्ययन को भी देखी और द्वितीय प्रश्न पत्र सामान्य हिंदी को भी देखी। सामान्य अध्ययन में मैं यही देखी कि किस प्रकार से पूर्व क्वेश्चन को इस बार पुनः मैक्सिमम क्वेश्चन के रूप में पुनः पूछा गया है, कैसे पूर्व प्रश्नों को घुमा फिरा कर पूछ दिया गया है। यदि जो युवा साथी घटना चक्र के पूर्वावलोकन का अच्छे से अध्ययन किए होंगे व्याख्या सहित, वो निश्चित रूप से 35% क्वेश्चन बस इस पूर्वावलोकन से ही प्राप्त कर लिए होंगे। दूसरी तरफ मैं आप सभी को लूसेंट के सामान्य ज्ञान के साथ साथ परीक्षावाणी और उन तमाम पुस्तकों के बारे में बताई थी कि आप इसका आप अवश्य अध्ययन करें। तो आप देखिए कि किस प्रकार से बताए गए उन तमाम पुस्तकों से क्वेश्चन आए। और साथियों जो सामान्य हिंदी का जो प्रश्न पत्र था उसकी भी प्रकृति न बहुत टफ था न बहुत ही इजी था। आपको ये लग रहा होगा कि प्रश्न काफ़ी इजी है, लेकिन उन सभी युवाओं को संदेश देना चाहती हूँ जो ये सोच रहे हैं कि प्रश्न इजी है, तो साथियों कटऑफ भी तो बढ़ेगा, क्योंकि जैसे जैसे प्रश्न इजी होता है वैसे वैसे कटऑफ भी ज़्यादा होता है। चूँकि उपस्थिति कम थी इसलिए आप लोगों की सफलता का चांस काफ़ी बढ़ जाता है। तो आप सभी को यही बताना है कि प्रश्न की प्रकृति काफ़ी अच्छी रही और आप सभी बेधड़क, बिना किसी संशय के, बिना किसी भ्रम के, बिना किसी कटऑफ लाइन के अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। पूर्ण विश्वास के साथ मुख्य परीक्षा की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि यह रिजल्ट शीघ्र अतिशीघ्र आने की संभावना है। क्योंकि लोक सेवा आयोग द्वारा 2020 समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा से संबंधित रणनीति बनाई जा रही है और शीघ्र ही समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी से संबंधित विज्ञापन भी आने वाली है। अतः लोक सेवा आयोग की यही प्राथमिकता रहेगी कि इस परीक्षा को शीघ्र अतिशीघ्र कंप्लीट कराया जाए और मुख्य परीक्षा भी दो से तीन महीने में करा लिया जाएगा रिजल्ट आने के साथ। तो आप सभी लग जाइए तैयारी में। यदि कोई भी यह कहता है कि इतना कटऑफ जा रहा है, उस कटऑफ से आपका कम कुछ क्वेश्चन बना है, तो साथियों निर्भय हो के आप तैयारी करिए, क्योंकि आपके अंदर वो ओज है, वो ऊर्जा है, वह क्षमता है कि आप अवश्य ही प्रारंभिक परीक्षा में सफल होंगे। और मुझे पूर्ण भरोसा है कि आप बेहतर प्रदर्शन किए होंगे और प्रारंभिक परीक्षा में सफलता के साथ मुख्य परीक्षा में भी बेहतर प्रदर्शन करेंगे। और आने वाले भविष्य को ब्राइट बनाने के लिए, आने वाले लाइफ को फ्रूटफुल, ब्राइटफुल बनाने के लिए आप अभी से मुख्य परीक्षा की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आप ही जीतेंगे। इसी संदेश के साथ साथियों कि आप अवश्य ही इस परीक्षा में सफल होंगे। मैं Seema Gupta आज विदा लेती हूँ। नमस्कार।